सुप्रभात प्यारे बच्चों, आज हम लोग एक नया चैप्टर लेकर आए हैं जिसका नाम है can you see the pattern. इस चैप्टर के अंत में हम लोग सीख पाएंगे कि पैटर्न्स क्या होते हैं, उसकी समझ हम लोग विकसित करेंगे कि पैटर्न्स का हमारे दैनिक जीवन में क्या यूज है। फिर हम लोग बेसिक यूनिट के बारे में सीखेंगे, recognise the basic unit which generates the pattern. Pattern को कैसे हम लोग जनरेट करते हैं, किस तरह से हम पूरे तरह से इस पैटर्न को समझेंगे कि पैटर्न जो है डिजाइनिंग में किस तरह से इस्तेमाल होता है। Make pattern with numbers and letters. इसके बाद हम लोग नंबर और लेटर्स के साथ भी कुछ पैटर्न बनाना सीखेंगे। आखिर ये जो पैटर्न बनाने की जो समझ है विकसित हम लोग क्यों करना चाहते हैं, मैथमेटिक्स में इसका क्या इस्तेमाल है, तो मैं बताना चाहूँगा कि जब आप आगे engineering, house designing, interior designer आदि कोर्सेस आदि कोर्सेस आप करोगे तो इन सब चीज़ों की ज़रूरत पड़ेगी आपको। चलिए अभी हम लोग देखते हैं एंटी क्लॉकवाइज रोटेशन क्या है। देखिए, जब घड़ी के विपरीत दिशा में कोई चीज़ घूमता है तो यह एंटी क्लॉकवाइज रोटेशन है। तो यह भी क्या है, यह भी एक डिजाइनिंग का एक क्षेत्र है। इसमें भी हम लोग से देखिए क्लॉकवाइज रोटेशन क्या है। जब घड़ी की दिशा में कोई चीज़ घूमता है तो यह क्लॉकवाइज रोटेशन है। तो रोटेशन जानना है सबसे पहले, इसमें सिमेट्री जानना है। सिमेट्री तो हम लोग पिछले क्लास में ही पढ़ चुके हैं। तो क्लॉकवाइज रोटेशन और एंटी क्लॉकवाइज रोटेशन आपने समझा है। देखिए अब एक पैटर्न हम लोग देखते हैं। इस पैटर्न में जो जो आपको डायमंड दिखाया गया है हरा वाला ऊपर में, इस ये देखिए कि 180 डिग्री पर मूव कर रहा है। एक ऊपर की ओर है, एक नीचे की ओर है, फिर अगला पैटर्न ऊपर की ओर है, तो नेक्स्ट पैटर्न आप अपने आप जान जाओगे कि यह नीचे की ओर होगा। तो यह एक ऊपर की ओर मूव किए हुए पैटर्न है, दूसरा नीचे की ओर मूव किए हुए, यानी कि पूरा पैटर्न 180 डिग्री पर घूमता है। ठीक निचले वाले जो तस्वीर है उसमें हम देखते हैं कि यह पैटर्न 90 डिग्री के पर मूव करता है, यानी कि वन क्वार्टर मूव करता है। तो वन क्वार्टर मूव करने का मतलब है 90 डिग्री मूव करना। दूसरे नंबर फिगर में जो ब्लू वाले फिगर में आपको दिखाया गया नीचे जो डायमंड आपका मूव कर रहा है, वह मूव कर रहा है 90 डिग्री पर। अब चलिए एक पैटर्न और देखते हैं हम लोग। इस पैटर्न में जो एक गोल वाला जो दिखाई दे रहा है गेंद जैसा, यह जो आपका बॉल है किस तरह से मूव करता है। तो देखिए रेड वाला जो मूव किया है, कितना एंगल मूव किया है, फिर देखिए उसी अनुसार से हम उस मूव को आगे की ओर बढ़ाएंगे। तो यह मूव बिल्कुल सीधा, यानी कि ये 45 डिग्री पर मूव कर रहा है, 90 से कम 45 डिग्री पर मूव कर रहा है। तो इस पैटर्न में हम लोग पाएंगे कि 45 डिग्री मूव कर रहा है। ये देखिए जो एन वाला जो पैटर्न है यह कितना मूव कर रहा है, 90 डिग्री पर मूव कर रहा है। तो अगला पैटर्न कितना होना चाहिए, 90 डिग्री पर मूव करता हुआ होना चाहिए। अब हम लोग कुछ संख्याओं के बारे में जानेंगे पैटर्न को। इस पैटर्न को भी आप लोग देख लेंगे।
प्यारे बच्चों, अभी हम लोग मैजिक स्क्वायर बनाना सीखेंगे।
अब हम लोग कुछ संख्याओं से परिचित होते हैं। संख्याओं में मैजिक वर्ग बना।
तो मैजिक स्क्वायर क्या होता है? यह एक स्क्वायर के रूप में हमने एक ये लिया है। इसमें वन से लेकर के नाइन तक की संख्याओं को हम लोग इस तरह से फीड करेंगे, इस तरह से इसमें रखेंगे कि कैसे भी जोड़ें यह जोड़ बराबर आएगा, यह पंद्रह आएगा। वन टू नाइन तक की कुल संख्याओं का हम लोग यहाँ प्रयोग करेंगे। तो इस तरह से वन टू नाइन को हम लोग इस तरह से लिखेंगे, one two three four five six seven eight nine हमने लिख दिया। अब हम इसको कुछ इस तरह से लाइनिंग करेंगे। चलिए लाइनिंग कर देते हैं हम लोग, ऐसे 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 और ऐसे लाइनिंग कर दिया हमने। इसके बाद फिर से लाइन ड्रॉ करेंगे, ऐसे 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 ऐसे। अब देखिए जो संख्याएं बाहर रह गई है, जो संख्याएं क्रॉसिंग के अंदर में है और कुछ संख्याएं बाहर में है। तो बाहर में कौन-कौन संख्या है? बाहर में है वन, वन बाहर में है, थ्री बाहर में है, नाइन बाहर में है और सेवन बाहर में है। तो जो बाहरी संख्या जो है, इन बाहरी संख्याओं को हम लोग क्या करेंगे, रिप्लेस करेंगे। इन बाहरी संख्याओं को हम लोग रिप्लेस कर देंगे। तो चलिए हम लोग रिप्लेस करते हैं बाहरी संख्याओं को। तो वन को यहाँ से रिप्लेस करते हैं और वन को ठीक इसके सामने वाली जो सामने वाला घर है उसमें हम लोग फिट कर देते हैं। यहाँ मैंने वन को फिट कर दिया।
अब देखिए थ्री है, थ्री को हम यहाँ से हटाएंगे और थ्री को हटा देंगे, थ्री को यहाँ से हमने हटा दिया और थ्री को कहाँ फिट करेंगे, थ्री को ठीक इसके सामने यहाँ फिट कर देंगे। अब हम लोग सेवन को हटाएंगे, सेवन भी बाहर में है, सेवन को कहाँ, इसके ठीक सामने वाला अंदर, अंदर की ओर सेवन को यहाँ फिट कर देंगे। फिट कर दिया, नाइन अब बच गया, नाइन बाहर में, नाइन को यहाँ से हटाएंगे, नाइन को हटा करके नाइन को हम लोग यहाँ फिट कर दिए नाइन को। अब देखिए हमारा मैजिक स्क्वायर तैयार हो चुका है। अब हमारा मैजिक स्क्वायर कैसे तैयार हुआ है, अब देखिए मैजिक स्क्वायर को हम लोग यहाँ पर क्या है, four nine two, four nine two, उसके नीचे है three five seven, three five seven, उसके नीचे है eight one six, eight one six. अब चेक करते हैं कि हमारा मैजिक स्क्वायर सही सही वर्क कर रहा है कि नहीं कर रहा है। तो चलिए पहला जो आपका रो है उसमें हम लोग जोड़ लेते हैं। तो फोर थ्री एंड एट, आठ चार बारह तीन पंद्रह, ये हो गया ओके। ये जोड़िए नौ पाँच चौदह एक पंद्रह हो गया, सात छः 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 बारह एक तेरह चौदह पंद्रह, ये हो गया क्लियर। अब देखिए ऐसे जोड़िए, नौ चार तेरह चौदह पंद्रह, ये हो गया, सात पाँच बारह तेरह चौदह पंद्रह, ये हो गया। अब आठ छः चौदह एक पंद्रह हो गया। अब डायगोन, डायगोनल जोड़िए, डायगोनल जोड़िए आठ पाँच दो, आठ पाँच तेरह चौदह पंद्रह, डायगोनल भी सेम आ रहा है। इस डायगोन को जोड़िए, ये ये और ये, ये डायगोन जोड़िए तो छः पाँच ग्यारह चार पंद्रह, ये आपका डायगोन से भी क्लियर हो गया। यानी कि हर तरह से कहीं से भी हम जोड़ते हैं ये हमें फिफ्टीन आता है। तो इस तरह से हम मैजिक स्क्वायर को बहुत आसानी से बना सकते हैं। तो आशा है आप इस मैजिक स्क्वायर को सीख लिया है और किसी भी तरह का मैजिक स्क्वायर आपको दिया जाएगा तो आप ज़रूर बना लोगे। तो चलिए एक और हम लोग एग्जाम्पल लेते हैं इस मैजिक स्क्वायर का। एक और एग्जाम्पल लेते हैं, हम लोग पूरे कंटेंट को डिलीट करते हैं, डिलीट कर दिया। अब जो है अब हम नेक्स्ट लेते हैं, नेक्स्ट स्लाइड, नेक्स्ट अब हम लेते हैं forty six to forty six to fifty four, forty six to fifty four संख्याओं से हम लोग मैजिक स्क्वायर बनाएंगे। तो चलिए ले लेते हैं हम लोग, पहले हम मैजिक स्क्वायर बना लेते हैं एक। ये हमने एक खींच लिया है इस तरह से,
इस तरह से हमने ये खींच लिया है। अब मैजिक स्क्वायर बनाएंगे। मैजिक स्क्वायर के लिए क्या मैंने बताया था आपको कि सारी संख्याओं को पहले आप लिखिएगा। लिखिए forty six, forty seven, forty eight, फिर उसके बाद फोर्टी नाइन, उसके बाद fifty, fifty one, fifty two, fifty three, fifty four हो गया। फिफ्टी फोर तक, फोर्टी सिक्स से फिफ्टी फोर तक संख्या सारे हमने लिख दिए हैं। अब हम लोग क्या करेंगे, याद होगा आपको, याद है आपको क्या करेंगे, इस तरह से हम लोग एक लाइनिंग कर लेंगे, इस तरह से लाइनिंग करेंगे, फिर इस तरह से भी लाइनिंग करेंगे, इस तरह से लाइनिंग करेंगे, इस तरह से लाइनिंग करेंगे, कर दिया। अब जो बाहर में संख्या कौन कौन आई है, forty six, forty eight, fifty two और फिफ्टी फोर, ये सारी संख्याओं को अंदर के बॉक्स में रखना है। कैसे, सामने वाला बॉक्स जो होगा इसको हम लोग रिप्लेस करेंगे। तो कैसे रिप्लेस करें, हम लोग रिप्लेस करते हैं। तो चलिए हम लोग रिप्लेस करते हैं, फोर्टी सिक्स को पहले रिप्लेस करते हैं। फोर्टी सिक्स को कहाँ, यहाँ रखना है, फोर्टी सिक्स को यहाँ रखना है रिप्लेस करके, और यहाँ से इस संख्या को डिलीट कर देना है, कर दिया। अब उसके बाद क्या करना है, फोर्टी एट को कहाँ रखना है, फोर्टी एट को हम लोग यहाँ रखेंगे सामने, फोर्टी एट को सामने रखेंगे और फोर्टी एट को वहाँ से हटा देंगे, हटा दिया। फिफ्टी टू बाहर में है, फिफ्टी टू बाहर में है, फिफ्टी टू को अंदर करेंगे हम लोग, फिफ्टी टू को अंदर करेंगे, फिफ्टी टू को अंदर करिए, फिफ्टी टू को अंदर कर लिया हमने, कर लिया। यहाँ से फिफ्टी टू को हटा देंगे, फिफ्टी टू को बाहर से हटा दिया, फिफ्टी फोर बच गया। अब अब फिफ्टी फोर को हम लोग क्या करेंगे, अंदर करेंगे फिफ्टी फोर को, और यहाँ से फिफ्टी फोर को हटा देंगे, फिफ्टी फोर को हम लोग यहाँ से डिलीट कर देंगे। हो गया आपका मैजिक स्क्वायर तैयार। अब चलिए देखते हैं मैजिक स्क्वायर आपका कार वर्क करता है कि नहीं करता है। यहाँ forty nine, fifty four, forty seven, forty eight, fifty, fifty two, fifty three, forty six, fifty one. अब चेक करके देख लेते हैं, जोड़ करके देख लेते हैं कि आपका मैजिक स्क्वायर तैयार हुआ है कि नहीं हुआ है। सेवन टू नाइन वन, नौ एक दस सौ नौ की एक, पाँच पाँच दस, चार चौदह, एक पंद्रह, डेढ़ सौ, एक हो गया। इधर से जोड़ते हैं, डायगोन जोड़ते हैं, अ, सात तीन दस के शून्य बाकी एक, और ये हो गया पाँच पाँच दस, चार चौदह, एक पंद्रह, डेढ़ सौ पूरा हो गया, वन फिफ्टी हो गया। कहीं से भी जोड़ते हैं वन फिफ्टी आना चाहिए। फोर सिक्स जीरो ये हो गया वन, और हो गया five five five, one fifty ये हो गया। इधर से जोड़िए डायगोनल, बिल्कुल वन फिफ्टी ही आता है, कहीं से भी जोड़ने पर यह वन फिफ्टी ही आता है। तो इस तरह से हमने देखा कि यह भी मैजिक स्क्वायर तैयार हो चुका है। तो इस प्रकार से आज हमने मैजिक स्क्वायर बनाना सीख लिया है और आशा है कि यह वीडियो आपके लिए बहुत ही ला, बहुत ही ज्ञानवर्धक हुआ होगा। धन्यवाद बच्चों।